इंडेक्स के लिहाज से अगर आप देखें तो सबसे बड़ा हैवीवेट जो है आरआईएल, पिछली दिवाली से इस दिवाली इसने 40 परसेंट के रिटर्न कमाकर दिए हैं।
जी हाँ।
और ये संवत 2075 इसलिए खास था क्योंकि रिलायंस की पहचान एक तेल कंपनी की जगह अब कंज्यूमर कंपनी के तौर पे और एक री रेटिंग उस तरह के वैल्यूएशन आते हुए नजर आ रहे हैं। खास डेवलपमेंट भी इस वीकेंड के दौरान निकल कर आया है। नीरज हमारे साथ बने हुए हैं। नीरज बताइए, ये क्या नई एक फाइनेंशियल रिस्ट्रक्चरिंग आप होते हुए देख रहे हैं?
जी हाँ, एक बड़ा प्लान रखा गया, बोर्ड मीटिंग थी 25 तारीख शुक्रवार को, और उसमें यह तय किया गया कि जो आरजीओ है इसको डेट फ्री करना है 31 मार्च 2020 तक, नेट डेट फ्री। कैसे करेंगे? तो एक सब्सिडरी बनाई उन्होंने, उस सब्सिडरी में बहुत सारे जो इनके डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं उनको ट्रांसफर कर दिया, और उसके बाद एक लाख आठ हजार करोड़ के आसपास का की जो इनकी लाइबिलिटीज थी वो कंपनी ने ली और वो उसको जियो को भी वहां पे ट्रांसफर कर दिया। अब ये एक लाख आठ हजार करोड़ यहाँ पे, लेकिन चूंकि बहुत सारे इन्होंने अपने प्रोडक्ट वहां पे ट्रांसफर किए तो उससे पैंसठ हजार करोड़ के आसपास की इक्विटी भी उधर गई, तो टोटल एक लाख तिहत्तर हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट उस नई जो होली ओन सब्सिडरी बनी उसमें हुआ। अब इसमें क्या होगा कि चूंकि डेट आपका पुरानी कंपनी यानी आरआईएल में रह गया तो इसकी क्रेडिट प्रोफाइल में कोई फर्क इसलिए नहीं पड़ रहा क्योंकि राइट्स के जरिए उसको एडजस्ट किया जाएगा। जो ये नई सब्सिडरी बनेगी इसमें केवल स्पेक्ट्रम की लाइबिलिटीज बचेगी जो कि एक फेज वाइज अदा करना होता है, इसलिए मैं कह रहा हूं कि नेट डेट फ्री हो जाएगी 2020 तक। इसके आगे का प्लान ये है कि इसमें बहुत सारे स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर आने के लिए तैयार हैं, बहुत सारे फाइनेंशियल इन्वेस्टर्स आने के लिए तैयार हैं। तो अब एक तरीके से आप कह सकते हैं कि जियो के लिए लिस्टिंग का रास्ता खुल रहा है। एजीएम में आपको याद होगा बहुत डिटेल में कंपनी ने बताया था कि अलग-अलग वर्टिकल्स जो हैं उनको लिस्टिंग की प्लानिंग है। उसमें सबसे पहला कदम आप जियो को ही मान के चलिए क्योंकि बहुत सारे यहाँ पे वैल्यू अनलॉकिंग के इश्यूज बन रहे हैं और चूंकि ये डेट फ्री हो जाएगी मार्च 2020 तक तो ये बहुत ही अट्रैक्टिव होगी और कैश फ्लो जियो के लिए बहुत इंटरेस्टिंग इसलिए होगा क्योंकि गीगा फाइबर अब फुली कमर्शलाइज हो चुका है। तो ये एक बहुत बड़ा कदम उठाया कि उसको डेट फ्री किया और अब उसके आगे इन्वेस्टर्स ढूंढने के लिए कोशिश हो रही है, तो लिस्टिंग की भी एक तरीके से आप तैयारी कर सकते हो। तो ये रिलायंस के इन्वेस्टर्स के लिए और जियो के इन्वेस्टर्स के लिए एक बहुत बड़ा मूव है।
बिल्कुल, इससे बढ़िया बात हो नहीं सकती। और देखिए इस क्यू पर भी हमें आज ही रिएक्शन देना है। जैसे कि हमने आपको बताया, आ, पहला जो सबसे बढ़िया संकेत था वो पॉलिटिकल अनिश्चितता वाला था, देखिए वो तो हमारे सामने अब नहीं है। दूसरा सबसे बढ़िया संकेत अगर हमें मिल रहा है तो रिलायंस इंडस्ट्रीज से आज मिल रहा है, जैसे ही हम इस मुहूर्त ट्रेडिंग सेशन के भीतर घुस रहे हैं। आ, सुदीप सर बताइए, आपने कैसे रीड किया इसको?
जी, बहुत ही बेहतरीन स्टेप है। देखिए, निवेशक के लिए हमेशा एक कंफ्यूजन था कि रिलायंस में अगर हम डिजिटल पार्ट में इन्वेस्ट करना चाहें तो कैसे करें, क्योंकि ये, ये तेल का कंपनी है, इसमें रिटेल है, इसमें डिजिटल है, और इस एक झटके में इन्होंने क्या किया कि एक डिजिटल प्लेटफॉर्म किया, सेपरेट कंपनी, और इसमें सारे डिजिटल एसेट्स मूव हो रहे हैं। तो कोई भी दुनिया के निवेशक हैं, जो, जो ग्लोबल निवेशक हैं, जो कि डिजिटल एसेट्स में निवेश करते हैं, उनके लिए बहुत साफ हो गया कि कहां पे निवेश करना है, क्या वैल्यूएशन होगा इस सब्सिडियरी का।
और हम लोगों को लगता है कि ओवरऑल एक वैल्यू अनलॉकिंग की स्ट्रेटेजी पे रिलायंस काम कर रहा है। एक ऑयल का प्लेटफॉर्म हो गया, oil and gas, natural gas, इनका प्लेटफॉर्म हो गया। दूसरा प्लेटफॉर्म हो रहा है डिजिटल का, और तीसरा शायद प्लेटफॉर्म बनेगा रिटेल का, और ये भी एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म होगा।
Okay.
आज के दिन में जैसे हम जानते हैं इंडिया के सबसे बड़ा रिटेल कंपनी रिलायंस के अंदर ही है, और वो उसका वैल्यूएशन शायद अभी तक सही मायने में नहीं आ रहा है बाहर।
हम्म, तो इससे बढ़िया बात हो नहीं सकती। देखिए जैसा कि सुदीप सर आपको समझा रहे थे, और डायरेक्टर साहब एक बार चार्ट दिखाइए और देखिए किस तरह से ये स्टॉक बढ़ता चला जा रहा है। नतीजों से पहले से इसमें तेजी देखने को मिली और उसके बाद देखिए नतीजे आए, नतीजों के बाद तक देखिए रैली कंटिन्यू रही। इनफैक्ट पिछले ट्रेडिंग सेशन में ही इसने नए बावन हफ्तों के उच्चतम स्तर छुए थे और आज जैसे ही ये शेयर खुलेगा नए 52 वीक हाइज, नए हाइज को देखिए लगातार छूता जा रहा है। और ये सारे के सारे चीजें जो है ये राजेश जी ने आपको काफी समय पहले से कह रखी है। आपका 1500 का टारगेट हमें याद है सर, अब उसको रिवाइज करने का समय आ गया है।
वेरी ट्रू
ये बताइए लंबा वाला नया टारगेट क्या देना चाहेंगे?
हेमंत, पंद्रह सौ एक हमने एक स्टैंडर्ड टारगेट लेकर लेके चले थे कि क्या मैक्सिमम क्या होगा, लेकिन जो पैटर्न उभर के आ रहा है वो जो हमने 1100 का लो देखा, 1100 से 1500, तो टू बी वेरी प्रिसाइज वो साढ़े सोलह सौ है।
सही है, ओके,
तो ये 600 साढ़े छह सौ पॉइंट का जो टोटल चैनल है इसको आप ऐड करो साढ़े सोलह सौ में, तो कम से कम ये टू थाउजेंड यानी बाईस सौ का टारगेट बनता है।
2200 का।
हाँ, तो ये बहुत बड़े टारगेट्स की तरफ जा रहा है। तो प्रॉब्लम इज कि आपको सोलह सौ साढ़े सोलह सौ का क्लस्टर निकालना है, लेकिन देखिए काउंटर ऐसा है कि इवेंचुअली वो निकल जाएगा। सो अगर पोर्टफोलियो में है या आपको लेना भी है, buy on dip should be the strategy जो हम लगातार बार बार लोगों को कहते हैं कि ऐसे काउंटर से जो हेवी वेट है इन्हें आपको पोर्टफोलियो में ऐड करना ही है, आपको वेट करना है जहां पे अपॉर्चुनिटी मिले लाइक इन्फोसिस।
बिल्कुल, तो मौके का फायदा आपको जरूर उठाना चाहिए। 2200 तक के टारगेट के बाद रिलायंस इंडस्ट्रीज में आपके सामने, और ये देखिए पिछले साल इसने करीब जुलाई के आसपास से जो तेजी पकड़ी है उसके बाद से पूरा बाजार भले ही ठंडा रहा हो, लेकिन आरआईएल जबरदस्त आउट परफॉर्मर रहा है और 40% के रिटर्न पिछली दिवाली से इस दिवाली तक तो आपको मिले ही है।
वीडियो खत्म करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपको एंजल ब्रोकिंग के अंदर अकाउंट खुलवाना है दोस्तों। ये आपको दोस्तों जीरोधा से पाँच रुपए सस्ता पड़ेगा, जहां जीरोधा पर ट्रेड के ऊपर आपको बीस रुपए चार्ज करता है दोस्तों। एंजल ब्रोकिंग आपको चार्ज करेगा केवल पंद्रह रुपए। और दोस्तों यहाँ पे आपको फुल टाइम सर्विस ब्रोकर की सर्विस भी मिलेगी, मतलब कि दोस्तों आपको चौबीस घंटे कस्टमर सपोर्ट मिलेगा, आपको तीस साल का ट्रस्ट मिलेगा दोस्तों यहाँ पे। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, आपको स्टॉक्स की एनालिसिस भी मिलेगी। तो दोस्तों अगर आप एंजल ब्रोकिंग के अंदर अकाउंट खुलवाना चाहते हैं और आप डिस्काउंट ब्रोकर से भी कम प्राइस में फुल टाइम सर्विस ब्रोकर का लाभ उठाना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, जाइए लिंक पे क्लिक करके एंजल ब्रोकिंग के अंदर अकाउंट खुलवाइए।